तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आप एक एंड्रॉइड यूजर हैं तो आप डेफिनेटली गूगल play store से आपकी ऐप डाउनलोड करते होंगे या फिर अपडेट्स करते होंगे। आपने ये प्रॉब्लम हमेशा एक ना एक बार कभी ना कभी तो फेस करी होगी या फिर करते ही होंगे कि वहां पर अगर आप कोई ऐप को डाउनलोड करते हैं या फिर अपडेट करते हैं, वो कंटिन्यू आपको पेंडिंग की नोटिफिकेशन देता है। जैसा कि मैं आपको यहाँ पर स्क्रीनशॉट लगा के बता रहा हूँ, छोटी सी वीडियो बनाई हुई है। आप देखेंगे जैसे ही मैं उस पर अपडेट पे क्लिक कर रहा हूँ, वो कंटिन्यू वहां पर पेंडिंग पे हो ही जा रहा है और वहां डाउनलोड नहीं हो रहा है। आगे मैं आपको सिंपल से स्टेप बताऊंगा, अगर आप उनको फॉलो करेंगे तो आपकी जो ये प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगी। तो दोस्तों वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे। चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA Tech में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको प्रॉब्लम का सोल्यूशन बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर मैं आपको ले चलता हूँ पहले तो अपने play store पर। आप देखेंगे मैं अपने यहाँ play store पर आ गया हूँ और कंटिन्यू यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पर आपको दिख रहा है कि ऐसे ऐसे ही घूमे जा रहा है और अपडेट नहीं हो रहा है या फिर बोल सकते हैं डाउनलोड नहीं हो रहा। तो उसके लिए आपको सबसे पहले यहाँ पर करना क्या होगा, यहाँ जाना है आपको अपने मोबाइल के play store पे। play store में जाने के बाद आप यहाँ पर थोड़ी देर इसको प्रेस करके रखेंगे तो आपको ऐसा ऑप्शन मिल जाएगा। अगर आप लेटेस्ट एंड्रॉइड यूजर पे हैं तो आपको डेफिनेटली ऐसा ऑप्शन मिल रहा होगा। अगर आपको नहीं मिल रहा है तो आपको मैं दूसरी ट्रिप भी बताया। तो आपको यहाँ पर जाना होगा अपने मोबाइल की सेटिंग पे। सेटिंग में जाने के बाद आपको नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर जाना होगा ऐप्स वाले ऑप्शन पे। ऐप्स में जाने के बाद आपको यहाँ पर सर्च मार लेना है गूगल प्ले या फिर play store, आप लिख के सर्च मार लेंगे तो वो आपको मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पर सर्च मार लेना है गूगल play store, आपको ये मिल जाएगा। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर उसकी सेटिंग्स पे पहुंच जाएंगे, ऐप इन्फो में। और वहाँ पर अगर आप इसको ऐसी शॉर्टकट लेना चाहते थे तो आप यहाँ पर क्लिक करते ये नॉर्मली, तो भी आप यहाँ पर ऐप इन्फो में पहुंच जाते। तो सिंपल ये कि आपको यहाँ पर पहुंचना है। यहाँ पर पहुंचने के बाद आपको सबसे पहला एक ही काम करना है, वो ये है, यहाँ पर आपको पहले तो इसको फोर्स टू स्टॉप कर लेना है। स्टॉप करने के बाद आपको करना क्या है, यहाँ जाना है स्टोरेज वाले ऑप्शन पे। स्टोरेज वाले ऑप्शन में जाने के बाद आपको यहाँ कर देना है क्लियर डाटा। जैसे ही आप इसको क्लियर डाटा क्लियर करेंगे तो सारे जो भी आपने उसमें कुछ सर्च मार के रखा होगा सब डिलीट हो जाएगा और एक नई तरीके से ये डाउनलोड की तरह ओपन होगा। कैसे, इसके करने के बाद आप सिंपली इस पर दोबारा यहाँ पर क्लिक करेंगे और play store को ओपन करेंगे तो थोड़ा सा टाइम लेगा क्योंकि ये अकाउंट्स को भी फैच करेगा और उसके बाद ये एड ऑन हो जाएगा। अभी हो चुका है, यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर ऐसी डिटेल मिल जाएगी, नॉर्मल सी आपको यहाँ डिटेल मिल जाएगी। आपको जाना है मैनेज ऐप्स एंड अपडेट्स में या डिवाइस में। यहाँ जाने के बाद आपको अपडेट्स वाला ऑप्शन है जो सब अपडेट ले रहा होगा, आपको यहाँ सी डिटेल में क्लिक करना है और जिस ऐप को आपको अपडेट करना है वहाँ जाके आपको अपडेट पे क्लिक कर देना है। वैसे थोड़ी देर बाद ये घूमेगा, उसके बाद ये फट से डाउनलोडिंग होना चालू हो जाएगा। ये जो मैंने सोल्यूशन बताया इससे काफ़ी हद तक या बोल सकते हैं 99% तक आपकी प्रॉब्लम सोल्यूशन हो जाएगा। इससे भी अगर प्रॉब्लम सोल्यूशन नहीं हो रही है तो आपको एक बार गूगल play store को अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ जाना है। यहाँ जाने के बाद यहाँ इस पर जाएंगे, इस पर जाने के बाद आपको जाना है यहाँ सेटिंग्स पे, अबाउट में जाएंगे। अबाउट में जाने के बाद यहाँ पर आपको मिलेगा अपडेट play store का गूगल वर्जन का, तो आपको यहाँ पर क्लिक कर लेना है, वो ऑटोमेटिक बता देगा। अगर पेंडिंग है तो आपको इसको अपडेट कर लेना है, तो इससे भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्यूशन हो जाएगी। ये जो मैंने मेथड बताया इससे काफ़ी हद तक ये प्रॉब्लम सॉल्यूशन हो जाएगी, क्योंकि मैंने करा है और मुझे उससे फ़ायदा मिला है। आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना है कि इस ट्रिक से आपका काम हुआ या नहीं हुआ। तो thank you दोस्तों। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ like जरूर करें। अगर आपको लगता है उसमें मेरी वीडियो कुछ कमी तो मैं डिसलाइक कर सकता हूँ दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझे डायरेक्टली कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर आप मुझे डायरेक्टली इंस्टाग्राम पे डीएम करके भी पूछ सकते हैं। और सबसे जरूरी चीज़ दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ मेरे चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you.